मुख्यमंद्री तीर सदर्शन योजना की तर्ज पर एक पहल हुई है और सरपंच तीर सदर्शन योजना की शुरुवात की गई है खंडवा में इस अनों की पहल को ग्राम पंचायत काला मुखी की महिला सरपंच ने शुरू किया है इसके तहद यात्रा इंदौर और उज्जेन की कराई जाएगी संभवता सरपंच तीर से दर्शन यात्रा का ये पहला मामला है देखे हमारी खास स्पोर्ट खंडवा में मुख्यमंदरी 3 दर्शन योजना की तर्स पर सरपंच तरशन योजना शुरू की गई है ग्रामपंचअत कालमुखी की सरपंच मनीशिय वर्मा ने ये पहल की है कालमोखी से इंदोर और वहां से उज्जेन पहुचकर भगवान महाकाल के दर्शन कराये जाएंगे इसके साथ ही महाकाल लोग का प्रहमन भी कराया जाएगा इसके अलावा इंदोर के खजराना गणेश मंदीर और पित्र परवत पर भी तिरसे यात्रियों को ले जाया जाएगा तिरसे यात्रियों में 11 ग्रामिन वह पाश पंचायत प्रतिनी धी भी शामिल किये गए हैं सरपंच ने बताया है कि बकाइदा इसके लिए फॉर्म भरवाए गए थे चुनाओं में किया हुआ वादा हम निभा रहे हैं हमने कुना लड़ा था हमने समय गोठना शुपी कि हमगी दिर से घर्शन करवाएंगे तो मानिनी परभान मंत्री मोधी थे हम उनकी मांगे चिंचे आज उनी सारी प्राइरम भी आए है सरपंच तरशी नियूजणा के जरीए एक मसाल पेश करने का काम किया गया है जो कि अन्य पंचायतों के लिए भी नजीर सापी धोकी ब्यूर रिपोर्ट, MP News, खंडवा